सुप्रभात बच्चों, आज की हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित लक्ष्मण मूर्च्छा और राम विलाप। यह प्रसंग रामचरितमानस के लंका कांड से लिया गया है। इस प्रसंग में उस समय का वर्णन है जब श्री राम जी माता सीता जी के साथ और लक्ष्मण सहित वनवास को जाते हैं, जहाँ पर रावण सीता जी का हरण कर लेता है और उसके बाद राम रावण युद्ध होता है। इसी युद्ध के दौरान लक्ष्मण जी को युद्ध में शक्तिवाण लग जाता है और वह मूर्छित हो जाते हैं। उस समय लक्ष्मण जो कि मूर्छित पड़े हैं, उन्हें देखकर श्री राम जी विलाप करते हैं और सहसा भाई के प्रेम से व्याकुल श्री राम जी का एक मानवीय रूप प्रस्तुत हो जाता है। जब वे अपने भाई को देखकर, भाई को मूर्छित अवस्था में देखकर बिलख बिलख कर रोने लगते हैं। तो इस, इन पंक्तियों में उस समय का वर्णन है जब हनुमान जी संजीवनी बूटी लेकर लौट रहे हैं और रास्ते में उन्हें भरत मिलते हैं और वो भरत से विदा लेकर जब लंका की ओर को प्रस्थान करते हैं तो उस समय का वर्णन यहाँ पर किया गया है। पहले दोहा, तव प्रताप उर राख प्रभ जेहु नाथ तुरंत, अस के आयुष पाए पद बंद चल्यो हनुमंत। भरत बाहुबल सील गुण प्रभु पद प्रीत अपार, मन मह जात सरा सह सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। तो यहाँ पर तुलसीदास जी कहते हैं कि हनुमान जी भरत से विदा लेने के बाद उनसे कहते हैं, हे प्रभु, मैं आपका प्रताप अपने हृदय में रखकर तुरंत यहाँ से चला जाऊंगा। तब प्रताप उर, उर क्या होता है? हृदय, कि मैं यहाँ से चला जाऊंगा। और असके आयुष पाए पद बंद चले हनुमंत। और ऐसा कहते हुए हनुमान जी ने भरत जी के चरण स्पर्श किए और वहां से चल पड़े। भरत बाहुबल सील गुण प्रभुपद प्रीत अपार, मन मह जात सरासर सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। और भरत जब वहां से जा रहे थे तो भरत के बाहुबल शील स्वभाव तथा प्रभु के चरणों में उनकी अपार भक्ति को मन ही मन सराहते हुए वो वहां से जा रहे हैं और संजीवनी बूटी लेकर लंका की तरफ को चल पड़े हैं। लेकिन मन ही मन वो किसका, भरत के स्वभाव की प्रशंसा अपने मन ही मन करते जा रहे हैं और उनके मन में ये भी है कि ईश्वर राम जी के प्रति जो भरत की भक्ति है उसकी वो बहुत ही सराहना करते हैं। तो बच्चों, दोहा का हम अभी काव्य सौंदर्य पढ़ते हैं। सबसे पहले तो हनुमान की भक्ति और भरत के गुणों का वर्णन हुआ है। दोहा छंद है, अवधी भाषा का प्रयोग किया गया है और मन महु पुनि पुनि पवन कुमार पाए पद में अनुप्रास अलंकार है और पुनि पुनि में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अब हम अगली पंक्तियां पढ़ते हैं। उहाँ राम लक्ष्मण निहारी, बोले वचन मनुज अनुसारी। मनुज मनुष्य अनुसारी के समान। अर्ध रात गई कपि नहीं आयो, राम उठाए अनुज उर लायो। अर्ध रा, रात होता है रात्रि, कपि हनुमान जी, और उर होता है हृदय। सको न दुखित देख मोहि काहू, बंधु सदा तब मृदुल स्वभाव। मम हित लाग तजो पित माता, सेहो विपिन हिम आतप बाता। अब यहाँ राम जी जो हैं अपने भाई लक्ष्मण को निहार रहे हैं, देख रहे हैं। वहाँ राम लक्ष्मण निहारी, अपने भाई को देखते जा रहे हैं और उस समय निहारते हुए वो बिल्कुल एक सामान्य आदमी के सम, समान लग देख रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं। और उसी सामान्य आदमी के समान विलाप करते हुए क्या कहते हैं, अर्ध रात गई कपि नहीं आयो, राम उठाए अनुज उरलायो। कि आधी रात बीत गई है, अभी तक हनुमान नहीं आए हैं। और इसी बीच उनको किसी अशुभ की आशंका होती है, वह क्या करते हैं, अनुज लक्ष्मण को उठाकर अपने हृदय से लगा लेते हैं। सको न दुखित देख मोय काहू, बंधु सदा तब मृदुल स्वभाव। कि हे भ्राता, तुम तो मुझे कभी दुखी नहीं देख पाते थे, तुम्हारा समा स्वभाव तो हमेशा कोमल और विनम्र रहा, लेकिन आज ही क्या हो रहा है। बंधु सदा तब मृदुल स्वभाव, तुम तो हमेशा ही मृदुल स्वभाव के व्यक्ति थे। मम हित लाग तजो पित माता, सह्यो विपिन हिम आतप बाता। कि मेरे साथ यहाँ आने के लिए तुमने माता पिता तक को त्याग दिया। और सह्यो विपिन, विपिन क्या होता है, जंगल। सह्यो विपिन हिम आतप बाता, और जंगल में ठंड, धूप, तूफान आदि सभी चीजों को तुमने सहन किया। सो अनुराग कहाँ अब भाई, उठो न सुन, उठो न सुन मम वचन विकलाई। कि हे भाई, हे लक्ष्मण, वो प्यार, वो प्रेम अब तुम्हारा कहाँ चला गया कि तुम मुझे रोते हुए भी देखकर नहीं उठ रहे हो। मैं विकलाई मतलब मैं व्याकुल हूँ, लेकिन तब भी तुम नहीं मुझे देख के उठ रहे हो।
जो जनतेउ न बन बंद बिछोहु, पित बचन मनतेउ नहीं ओहु। कि अगर जो जनते हो, जनते हो मतलब जानता या पता होना, कि अगर मुझे पता होता बन बंधु बिछोई, वनवास के दौरान मुझे अपने भाई से बिछड़ना पड़ेगा, पित बचन मनते हो नहीं हो तो तो मैं पिताजी के वचनों का पालन ही नहीं करता, या उनके वचन का पालन करके मैं वनवास वन में आता ही नहीं और ना मैं तुम्हें अपने साथ लेकर आता। बच्चों, इसका काव्य, इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य है। यहाँ पर राम जी का मानवीय रूप तथा उनके विलाप का मार्मिक वर्णन किया है। दृश्य बिंब है, ऐसा लगता है हम सारा दृश्य अपने सामने देख रहे हैं। करुण रस की प्रधानता है तथा चौपाई छंद का यहाँ पर बहुत अच्छा प्रयोग दिखाई देता है। अवधि भाषा है और अनुप्रास अलंकार है। बोले वचन दुखित देख बन बंधु विछोह बच विकलाई, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। अब हम अगली पंक्तियां देखते हैं। सुत बित नार भवन परिवारा, होए जाए जग बारह बारा। सुत बित नार, सुत होता है पुत्र, बित होता है धन, नार मतलब स्त्री। सुत बित नार भवन परिवारा, होए जाए जग बारे बारा। अब राम जी यहाँ पर क्या करते हैं, दुखी हैं बहुत ज़्यादा, परेशान हैं और व्याकुल होकर कहते हैं संसार में पुत्र, धन, स्त्री, भवन और परिवार बार बार मिल जाते हैं, बार बार जोड़े जा सकते हैं और इनकी व्यवस्था भी बार बार की जा सकती है। होए जाए जग बारह बारह, इनको बार बार आप बना सकते हो, आपको बार बार ही मिल सकते हैं। अस विचार जियो जागो ताता, मिले न जगत सरो सहोदर भ्राता। तो हे भाई तुम जाग जाओ, यह विचार अपने मन में रख के कि इस संसार में भाई दोबारा नहीं मिलता है। जथा पंख बिन खग अति दीना, मन बिन फर करबर कर हीना। कि जैसे राम जी यहाँ पर क्या कहते हैं, मेरी अवस्था या मेरा इस समय जो है मेरा हाल कैसा हो गया, जैसे जथा पंख बिन खग अति दीना, जैसे पंख के बिना पक्षी बिल्कुल दीनहीन हो जाता है। मणि के बिना सांप की जो व्यवस्था या अवस्था होती है, या सूंड के बिना जैसे हाथी दीनहीन हो जाता है, वो कुछ कार्य नहीं कर पाता है, ठीक वैसे ही उसी प्रकार तुम्हारे बिना मेरा जीवन भी व्यर्थ है।
असमम जीवन बंद बिन तोई, जो जड़ देव जियाओ मोई, कि ऐसे ही तुम्हारे बिना भी मेरा जीवन जो है व्यर्थ है, बेकार है। और हे भाई, तुम्हारे बिना यदि भाग्य मुझे जीवित भी रखेगा तो मेरा जीवन पंख विहीन पक्षी के समान हो जाएगा, मणि विहीन सांप के समान हो जाएगा, या सूंड के बिना हाथी के समान हो जाएगा। तो मेरा जीवन बिल्कुल बेकार है। जेहु अवध कवन मोह लाई, नारु हे, नारी हेतु प्रिय भाई गवाई, कि अगर मैं अयोध्या भी जाता हूँ तो कौन सा मुंह लेकर जाऊंगा। यहाँ राम जी को चिंता हो रही है कि अयोध्या जाता हूँ तो कौन सा मुंह लेकर जाऊंगा, कि लोग वहां पर क्या कहेंगे, नार हेतु प्रिय भाई गंवाई, कि देखो ये कैसा व्यक्ति है, इसने पत्नी के लिए अपने प्रिय भाई को खो दिया है और पत्नी के खातिर इसने अपने भाई को खो दिया है। बर अपजस सहते जगमाई, नार हानि विशेष छतनाई, कि मैं ये अपयश कैसे बर्दाश्त करता। ठीक है, पत्नी के खोने का अपयश तो मैं बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन सहे अब अपलोक शोक सुतोरा, सहे निठुर कठोर उर्मोरा, कि मैं नारी का जो बिछोड़ा है या नारी के लिए जो मेरे को अपयश सम्मान करना पड़ता, मैं वो सब बर्दाश्त कर लेता, लेकिन क्योंकि यहाँ पर मैं लोग क्या कहेंगे कि इसने पत्नी के लिए अपने भाई को छोड़ दिया है और ये अपमान मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि बर अपजस से उते जगमाई, और ऐसा अपयश जो है संसार में मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। नारी हाथ हानि विशेष छत नाई, क्योंकि स्त्री की हानि कोई विशेष हानि नहीं होती है। तो यहाँ पर काव्य सौंदर्य है, राम का भ्रातृ प्रेम यहाँ प्रशंसनीय है, दृश्य बिंब है, सारा दृश्य हमें अपने सामने दिखाई दे रहा है। और जथा पंख बिन खग अति दीना, मन बिन फन फन करबर करहीना में उदाहरण अलंकार है। चौपाई छंद का सुंदर प्रयोग है, अवधि भाषा करुण रस समाहित है पूरे में। और अनुप्रास अलंकार है, जाहि जग बारे बारा बंदो बिन करिबर कर, यहाँ पर अनुप्रास की छटा जो है हमें अलग ही दिखाई देती है। अब अगली पंक्तियां देखते हैं। अब अपलोक शोक सुत तोरा, सहे निठुर कठोर उर्मोरा। यहाँ पर राम जी विलाप कर रहे हैं और हनुमान, हनुमान जी के आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं कि अब अपलोक शोक सुत तोरा, सहे निठुर कठोर उर्मोरा, कि मेरा निष्ठुर और कठोर हृदय अपयश और तुम्हारा शोक दोनों को बर्दाश्त करेगा, क्योंकि तुम्हारे ना रहने से मुझे अपयश मिलेगा और तुम्हारी क्षति जो है वो भी मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा दुख दुखदाई होगी। <clears throat> निज जननी के एक कुम्हारा, तात तास तुम प्राण अधारा। कि हे भाई, हे छोट भ्राता, तुम क्या हो? अपनी माता के एक ही पुत्र हो तथा उसके प्राणों का आधार हो या उसके जीवन जीने का आधार तुम ही हो। सौंपे मोहे तुम ही गहे पानी, सब विद सुखद परम हित जानी। अगर माँ ने मुझे तुम्हारे लिए तुम, तु, तुम्हें सौंपा है, माँ ने अगर तुम्हें मुझे मुझे सौंपा है तो उसने कहीं ना कहीं से मुझे तुम्हारा हितकारी समझा होगा, या उसने सब प्रकार से सुख देने वाला तथा परम, परम हितकारी जानकर ही तुम्हें मुझे सौंपा था। तो अब मैं माँ को क्या उत्तर दूंगा? उत्तर कहाँ देव ते जाई, उठ किन मोहे सिखाओ भाई। कि अब मैं माँ को क्या उत्तर दूंगा? हे भाई, तुम स्वयं उठकर यह मुझे बताओ कि मैं माँ को जाकर क्या बात बताऊंगा या क्या कहूँगा। बहुविध सोचत सोच विमोचन, स्रवत सलिल राजीव दल लोचन। और ऐसे कहते कहते राम जी के कमल के समान सुंदर नेत्रों से आंसू बहने लगे। और उमा एक अखंड रघुराई, नर गति भगत कृपाल दिखाई। और राम जी का यह विलाप देखकर शिव जी कहते हैं, हे उमा, श्री रामचंद्र जी अद्वितीय और अखंड हैं। और यहाँ पर उन्होंने भक्तों पर कृपा करने वाले भगवान ने मनुष्य की दशा दिखाई। और अब इसके आगे देखिए सोरठा, प्रभु प्रलाप सुन कान विकल, भय बानर निकर। आए गए हनुमान जिम, करुणा में वीर रस। और इतने में क्या होता है कि जैसे ही भगवान राम जी को रोते हुए देखते हैं बानर, वो वहाँ से हट जाते हैं। उनका विलाप सुन सुनकर बानरों का समूह इतना व्याकुल होता है कि वहाँ से हट जाते हैं। और इतने में ही हनुमान जी संजीवनी लेकर आ जाते हैं। तो वहाँ ऐसा माहौल हो जाता है कि जिम करुणा में वीर रस, कि अभी तो करुण रस का जो प्रसार था वो एकदम से जैसे वीर रस प्रकट हो गया। चारों तरफ वानर सेना में हर्ष की लहर दौड़ हुई, दौड़ पड़ी और सभी लोग खुश हो गए। तो यहाँ पर हम देखते हैं काव्य सौंदर्य, राम जी की व्याकुलता का सजीव वर्णन है, दृश्य बिंब है, अवधी भाषा का सुंदर प्रयोग है, चौपाई और सोरठा छंद है, करुण रस है, अनुप्रास अलंकार है, तात तास तुम, बहुविधि, सोचत सोच, स्रवत सलिल और प्रभु प्रताप में। और राजीव दल लोचन यहाँ पर रूपक अलंकार है। तो अब आज का इतना ही, आगे की व्याख्या दूसरे भाग में। धन्यवाद।